हालो, दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, आज मेरे पास एक पहना सोनिक का टी वी आया है रिपेरी के लिए इसकी बैक लाइट तो जल रही है, आप देख सकते हैं, पीछे से दिखाई दे रही है बैक लाइट आपको जलती हुँ दिखाई दे रही है लेकिन इसकी स्क्रीन पर कोई display नहीं है जबकि backlight इसकी ये देखिंगे जल रही है ये जल रही है लेकिन इसकी स्क्रीन पर कोई picture नहीं आ रही है तो इसमें सबसे पहले हम पैनल के वोल्टे चेक करेंगे यह इसका पैनल है, जिसका नंबर आप देख सकते हैं, V320BJ3XC01 है, यह इनॉलेक्स का पैनल है, यह देखे, इनॉलेक्स, यह इसमें, CM501IC लगी हुई है, DC2DCIC, मैं आपको दिखाने की क्यूसिस करता हूँ, मैं खुद वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए आपको थोड़ा दिख्कत हो रही हुगी, CM501, अब हम इसके आउटपूट वोल्टेज चेक करेंगे, पैनल के, पैनल में कितने कितने वोल्टेज तहाँ पर आ रहे हैं, सबसे पहले, मैं आपको मेटर दिखाता हूँ, जो कार्ट से वोल्टेज आएंगे, 12 वोल्ट टीवी ओन होने पर, यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए, इस पर 12 वोल्ट आ रहे हैं, 11.9 वोल्ट, आप देख सकते हैं, इसके बाद हम इसके, DC to DC IC के वोल्टेज चेक करेंगे, यह देखिए आप, VDD, 17 वोल्ट के VDD वोल्टेज आ रहे हैं, यह आपका VDD वोल्टेज हैं, 3.2 वोल्ट, VDD 3 वोल्ट, 3.2 वोल्ट, यह आपका VGH, 29 वोल्ट, यह VGL, 7.8 वोल्ट, OK, VGH 29.4 वोल्ट, OK, लेकिन सारे वोल्टेज ओके होने पर भी हमारी पिक्चर नहीं आ रही है, इसके लिए हम क्या करेंगे, इस पैनल में देखेंगे कि साइड कॉफ है की नहीं, सबसे पहले साइड कॉफ चेक करते हैं, मैं थोड़ा सा आपको दिक्कत होगी, क्योंकि मैं खुदी वीडियो बना रहा हूँ, मैं खोल लेता हूँ टीवी को और पलटके दिखाता हूँ आपको, इजे सकी है आप देख रहे हैं, मैंने इसका पैनल खोल दिया है, और इसमें ये दो साइड कॉफ लगी हूँ है, अब मैंने इस साइड कॉफ का नंबर ट्रेस किया, जिसका नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ये देख सकते हैं, जब मैंने इसका डाटा लिया, क्योंकि मैं खुद वीडियो बना रहा हूँ, आपको प्रॉब्लम हो रही होगी, लेकिन मैं आपको इसका डाटा दिखाने की कोशिज कर रहा हूँ, वोल्टेज और डाटा देखने के लिए थोड़ा सा तो आपको प्रॉब्लम होगी, यह देखिए, इसकी कॉफ का नमबर है, NT39567HC5251A जो की इस साइड में यहाँ पर लिखा हुआ है, अब देखिए इसका जो पिंस हैं, साइड कोप में यह आपको किलियर करके दिखाता हूँ, यह देखिए, यह एक नमबर है, यहाँ पर VGH वोल्ट आते हैं, यह उपर दो नमबर है, इस पर VGH वोल्ट आते हैं, यह उपर तीर नमबर है, इस पर आपका VDD 3.3 आता है, इसके बाद आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पर VDD आता है, इसके नीचे, 8 नमबर OE1, OE1 जिसमें की 1 वोल्ट आते हैं, इसके नीचे 9 नमबर, 9 नमबर में आपका OE2 1.1 वोल्ट आता है, इसके उपर देखेंगा यहाँ पर, पिन नमबर 7, इसमें आपका CKV, CKV वोल्ट आता है 2.1, CKV के नीचे आप देखेंगे, पिन नमबर 5, पिन नमबर 5 पे आपका STV 3.2 वोल्ट आता है, STV 3.2 वोल्ट लेकिन यह सब वोल्ट मुझे पूरे मिल रहे थे, खाली VGH का जो वोल्ट है वो यहाँ साइड को अपर नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने यहाँ से एक जमफर लगाके और पीछे जो सर्किट वोल्ट है हमारा, वहाँ पे मैंने आपको VGH वोल्ट चेक करके दिखाये दे, यह मैं आपको इसका डाटा दिखा देता हूँ, यह देखे किलियर होगे तो यह देखे किलियर होगे, यह आपको डाटा दिखा देता हूँ, यह इसका डाटा है, साइड कोफ का, इसमें हमारे VGH वोल्टेज नहीं आ रहे थे, जो कि मैंने पैनल से जमफर के द्वारा इसकी पिन नम्मर, साइड कोफ की पिन नम्मर एक पर जोड दिया, जोडने के बाद यहां पर 27 वोल्ट आ गए हैं और टीवी हमारा ओके हो गया है, मैं आपको अभी ओके पोजिशन में दिखाता हूँ, इसके लिए थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, आपको कि दोस्तों कि ये काम मुझा के लिए करना पड़ रहा है कर दो coda मुझे रखना पड़ाद सोटि इस टीबी को मुझे जम्पर लगाने के लिए सेल्ट मापड़ा है क्या कि जंपर में लगा दिया या या देकर में लगा दिया है टीवी आंकर दिखाता हूं अपको ह tutaj कि देखिए यह देखिए दोस्तों कि एवी टू आ गया लिखा हुआ इसक्रीन आ गई है इस पर कि यह देखिए वॉल्यूम भी आ गया है कि तो कि यह फाल्ट हमारा निकल चुका है बिल्कुल ब्लैंक की स्क्रीन थी बैक लाइट ओके थी साइड कोप पर हमारा वी जीएज बोल्टेज जो कि 27 वोल्ट होता है वो नहीं आ रहा था वो मैंने जमपर लगा के बाहर से दे दिया है और यह देखिए टीवी हमारा ओक्के हो गया है यह देखिए वो कैसा लगा मेरा वीडियो उस तो बहुत दिनों के बाद करीब करीब एक साल बाद मैंने वीडियो बनाया है कोरोना की वेए से काफी प्रॉलम होने की वेए से कुछ काम बंसा था बंता चलनी रहा था इस से आपको काफी हैर्प मिलेगी थैंक यू फॉर बाची में